Welcome to my channel. आज इस लेक्चर में हम ग्रुप थ्योरी से रिलेटेड एक थ्योरम करने जा रहे हैं। स्टेटमेंट देखते हैं। The order of every element of a finite group is finite and less than or equal to the order of group. हमें ये प्रूव करना है कि अगर कोई एक एलिमेंट है ग्रुप का तो ऑर्डर ऑफ एलिमेंट है वो लेस देन आएगा ऑर्डर ऑफ ग्रुप से। अगर ग्रुप फाइनाइट है तो ऑर्डर ऑफ एलिमेंट भी फाइनाइट आएगा और ऑर्डर ऑफ एलिमेंट है वो लेस देन आएगा ऑर्डर ऑफ ग्रुप से। ये चीज़ हमें प्रूव करनी है। तो सबसे पहले हम कंसिडर करते हैं, जैसा कि हमें दिया गया है कि जी एक फाइनाइट ग्रुप है। फाइनाइट ग्रुप हमें दे रखा है, जी एक फाइनाइट ग्रुप है, तो हमने मान लिया जी एक फाइनाइट ग्रुप है जिसका ऑर्डर एन है। ऑर्डर एन है दैट मीन्स उसमें एन एलिमेंट आएंगे। दैट इज जी जो सेट होगा उसमें a raise to power one, a raise to power two, up to a raise to power n type के एन एलिमेंट अपने पास में आ गए। अब जी अपना ग्रुप है, ग्रुप है तो हमें ग्रुप की सभी प्रॉपर्टीज़ में से ये पता है कि उसमें आइडेंटिटी एलिमेंट एग्जिस्ट करता है। तो a raise to power zero is equal to one होता है, किसी की पावर जीरो मतलब कि वन, और हमने मान लिया कि वन इसका आइडेंटिटी एलिमेंट है जो ग्रुप जी को बिलोंग करता है। अगर जी को बिलोंग करता है तो ये element a raise to power zero है वो भी इस जी सेट में आएगा। दैट इज जी अपना सेट कैसा हो जाएगा, a raise to power zero, a raise to power one, up to a raise to power n. अब यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि जब आइडेंटिटी एलिमेंट भी जी में आ जाएगा, इन दैट केस हमें क्या दे रखा है कि जी का ऑर्डर एन है। हमने ये माना था कि जी का ऑर्डर एन है, लेकिन यहाँ पर क्या आ गए, एन प्लस में वन एलिमेंट आ गए। दैट मीन्स ये तो पॉसिबल नहीं है कि जी में एन एलिमेंट हो और यहाँ पर एन प्लस वन एलिमेंट हो जाए। दैट मीन्स हम क्या कह सकते हैं, कम से कम दो एलिमेंट तो समान जरूर होंगे, at least two element must be equal आएंगे। तो हमने मान लिया कि a I, a raise to power I और a raise to power j वो दो एलिमेंट हैं जो इक्वल हैं। That is a raise to power I is equal to a raise to power j, जहाँ पर आई है वो लेस देन है जे से और जीरो और एन के बीच में ये नंबर अपने लाई करें, आई और जे कुछ ऐसा मान लिया। अब a raise to power j है वो जी में है, तो हर एलिमेंट का इनवर्स भी जी में आएगा क्योंकि जी ग्रुप है। तो a raise to power minus j, a raise to power minus का जे है वो भी किस में आएगा, वो भी अपना जी में आएगा, कुछ ऐसा हम लिख सकते हैं। तो दोनों तरफ पोस्ट मल्टीप्लाई कर दी हमने a raise to power minus j की, तो हमारे पास क्या आएगा, ए रेज टू पावर, इनकी पावर ऐड हो जाएंगी तो ए रेज टू पावर जीरो हो जाएगा, और ए रेज टू पावर जीरो हमने क्या माना था, यहाँ पर लिख रखा है आइडेंटिटी के इक्वल है, तो ये हमारा आइडेंटिटी एलिमेंट आ गया। A raise to power I minus में जे क्या है, एक नया एलिमेंट बन रहा है जो कि अपना आर के इक्वल है, कुछ ऐसा मान लिया। आर अपना जीरो से बड़ा आएगा और less than equal to n आएगा, तो a raise to power r अपना किसके इक्वल आ गया, आइडेंटिटी के इक्वल आ गया। अब हमने आपको क्या बताया था कि ऑर्डर ऑफ एलिमेंट क्या आ रहा है, एन आएगा, तब वो आइडेंटिटी के इक्वल आ रहा था, और a raise to power r identity के इक्वल आ रहा है, that means order of element क्या आ रहा है, आर आ रहा है। ऑर्डर ऑफ एलिमेंट अपना क्या आ रहा है, आर आ रहा है, और आर क्या है अपना, less than equal to n है, आर अपना क्या है, less than equal to n है, और एन क्या है, एन ऑर्डर ऑफ ग्रुप है। क्यों? क्योंकि जो हमने सबसे पहले क्या लिया था, जो जी ग्रुप है उसका ऑर्डर क्या है, एन है, तो एन ऑर्डर ऑफ ग्रुप आ गया। तो ऑर्डर ऑफ एलिमेंट है वो लेस देन इक्वल टू क्या आ गया, ऑर्डर ऑफ ग्रुप से आ गया, और हमारा आर है वो जीरो और एन के बीच में लाई कर रहा है, दैट मीन्स एक फाइनाइट नंबर भी आ रहा है। तो हम क्या लिख सकते हैं यहाँ से कि जो ऑर्डर ऑफ एलिमेंट है वो फाइनाइट है और वो लेस देन इक्वल टू है ऑर्डर ऑफ ग्रुप से। Thank you.